जय हिंद दोस्तों। देखिए अभी जो एसएससी की तरफ से जो नई वैकेंसी निकाली गई है जिसका नाम है SSC phase 10, तो इसके बारे में हमने डिटेल्ड में वीडियो बना दिया था कि कौन-कौन भर सकता है, वैकेंसी का ऑल डिटेल आप लोगों को दे चुके हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है और इसका exam pattern क्या है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या-क्या होगा, किस किस स्टेप से आपको गुजरना पड़ेगा और इसका exam pattern कैसा होगा, तो सारा ए टू जेड आपको जानकारी देंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले वैकेंसी के बारे में थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं। देखिए वैकेंसी जो दोस्तों निकाला गया है दो हज़ार पैंसठ पोस्ट के लिए यह वैकेंसी निकाला गया है, यानी बीस सौ पैंसठ पदों के लिए यह वैकेंसी निकाली गई है और इस वैकेंसी का नाम है SSC selection post phase 10। ये क्या है? Phase 10। ये फेज 10 क्या होता है दोस्तों? विभिन्न विभागों में, विभिन्न मंत्रालयों में, विभिन्न ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारा सरकार का संगठन है, बहुत सारे मंत्रालय हैं, बहुत सारा विभाग है। तो हर विभाग में, हर मंत्रालय से, हर ऑर्गेनाइजेशन से कुछ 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 पद होता है। लेकिन यदि कहीं तीन पद है तो उसके लिए तो स्पेशल वैकेंसी नहीं निकलेगा। तो हर जगह से पदों को इकट्ठा करके एक वैकेंसी निकालता है एसएससी, जिसका नाम होता है फेज। जैसे phase seven, phase eight, phase nine, phase ten. Phase nine का भी रिजल्ट आने वाला है, फेज 10 का वैकेंसी आ गया है, इसके बाद फेज 11 आएगा। तो इस फेज 10 को आप लोग जरूर भरिएगा, ठीक है। तो दो हज़ार पैंसठ पोस्ट के लिए यह वैकेंसी निकाला गया है। इस पे एलिजिबिलिटी की बात करें कि कितना क्वालिफिकेशन इस पे होना चाहिए, तो देखिए टेंथ पास प्लस ट्वेल्थ पास और ग्रेजुएशन पास, इन तीनों में से आप कुछ भी पास किए हैं, टेंथ की डिग्री आपके पास, इंटर की डिग्री है या फिर ग्रेजुएशन की डिग्री है, सबके लिए अलग अलग पोस्ट है। यदि सिर्फ आप मैट्रिक पास हैं तो भी आप भर पाओगे, आपके लिए उस लेवल का पोस्ट है। यदि आप इंटर पास हैं तो तब तो आप दो पोस्ट भर पाओगे, एक मैट्रिक लेवल वाला और एक इंटर लेवल वाला। लेकिन यदि आप ग्रेजुएशन पास हो तो आप तीन प्रकार का वैकेंसी भर सकते हो, एक तो टेंथ लेवल का भरोगे, इंटर लेवल का भर सकते हो और ग्रेजुएशन लेवल का तो भरोगे ही भरोगे। लेकिन सबसे ज्यादा जो मारामारी होगा कॉम्पिटिशन वो किसमें होगा? टेंथ लेवल वाली वैकेंसी पे होगा, क्योंकि कितनों डिग्री कोई ले ले लेकिन सब तो टेंथ पास होता ही होता है, होता है कि नहीं? तो टेंथ की डिग्री सबके पास होती है। तो इस पे आप तीनों तरह का क्वालिफिकेशन मांगा गया है, आपके पास जो है आप उस हिसाब से पोस्ट चुन सकते हो। और बहुत सारे विद्यार्थी पूछ रहे थे कि पोस्ट कोड के बारे में बताइए, तो पोस्ट कोड का वीडियो आ गया है। इस वीडियो को देखने के बाद पोस्ट कोड वाला वीडियो देख लीजिएगा, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम दे दिए। तो देखिए यहां पर बात करें एज लिमिट की, तो देखिए एज इस पे बहुत प्रकार का पोस्ट में बहुत प्रकार का एज मांगा है, किसी में 18 से 25, 18 से 32, 18 से 30, इस तरह से मिनिमम एज आपका 18 होना चाहिए। 18 प्लस हर पोस्ट में हर प्रकार का एज मांगा गया है, समझ में आ गया। 18 से 30 मान लो यदि आपका एज है तो आप कोई भी पोस्ट भर सकते हो। इसके बाद बात करें फॉर्म फी, तो देखिए फॉर्म फी इसमें मांगा गया है जनरल और ओबीसी वालों को 100 रुपया फी देना है, मात्र 100 रुपया पेमेंट करना है। और एससी, एसटी, फीमेल और पीडब्ल्यूडी इनको किसी भी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं देना है, इनका पेमेंट नहीं लगेगा। समझ में आ गया? सिर्फ जनरल और ओबीसी को एक सौ रुपया लगेगा। अब बात करते हैं, देखिए पोस्टिंग आपकी कहां होगी, तो ऑल इंडिया में आपकी पोस्टिंग होगी, बशर्ते आप किस रीजन से अप्लाई कर रहे हो। जैसे हम बताए थे ना पोस्ट कोड वाले वीडियो में कि जैसे आप फॉर्म को अप्लाई करना शुरू कीजिएगा, सबसे पहले आपसे रीजन पूछेगा कि नॉर्थन रीजन से भरिएगा कि ईस्टर्न रीजन से, E R, C R, N R, W R, है ना, इस तरह से आपको चुनना पड़ेगा। तो आप चाहते हो कि हम उत्तर प्रदेश में नौकरी करेंगे तो आपको सी आर से भरना होगा। यदि आप चाहते हो कि हम बंगाल में, झारखंड में, ओडिशा में, इस सब स्टेट में नौकरी करेंगे तो आपको ई आर से भरना पड़ेगा। समझ में आ गया? तो देखिए यहां पर क्या हो गया कि पोस्टिंग आपका ऑल इंडिया में होगा, आप अपने हिसाब से पोस्टिंग इस पे ले सकते हो, जगह नहीं चुन सकते लेकिन हाँ एक एरिया चुन सकते हो खुद से। इसके बाद बात करें ऑनलाइन अप्लाई कब से कब तक होगा, तो 12 मई से इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म शुरू हो गया है और 13 जून तक इसका लास्ट डेट है। 13 जून तक इसका ऑनलाइन फॉर्म चलेगा। आप लोग लास्ट डेट का इंतजार मत कीजिएगा, सर्वर बहुत स्लो हो जाता है तो बाद में आपका पेमेंट वगैरह, फोटो, सिग्नेचर ये सब फंस जाएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगा, ना इधर का ना उधर का होगा, इसलिए शुरू में ही फॉर्म को भर दीजिएगा। इसके बाद बात करें मॉडिफिकेशन, यानी फॉर्म भरने में यदि किसी भी प्रकार का कोई गलती हो जाता है, जैसे नाम में मिस्टेक, डेट ऑफ बर्थ में मिस्टेक, पापा का नाम में गलती हो गया, मम्मी का नाम में गलती हो गया, एड्रेस लिखने में कुछ मिस्टेक हो गया वगैरह वगैरह, आधार नंबर में गलती हो गया, तो ये सब आप सुधार पाओगे। तो सुधारने का डेट कब से कब तक है, 20 जून से 24 जून तक आप सुधार कर पाइएगा, यानी 4 दिन सुधारने का आपके पास टाइम है। लेकिन आप गलत क्यों करोगे, आप शुरू में ही सही करो ना, ताकि बार बार आपको मेहनत कैफे वगैरह जाना नहीं पड़े। तो अच्छे से सोच समझ के कीजिएगा। और फोन से यदि कर रहे हो तो फोन का जो कीबोर्ड होता है उसमें बढ़िया से देखना, एच यदि प्रेस करोगे हो सकता है एल वाला दबा गया हो, तो चेक कर लेना दो बार यदि आप फोन से अप्लाई कर रहे हैं तो। समझ में आ गया? तो ये इसका कुछ डेट्स है। अब बात करें सिलेक्शन प्रोसेस पे, देखिए सिलेक्शन का प्रक्रिया कैसे है, चयन इस पे कैसे होगा। तो सबसे पहले आपका सीबीटी एग्जाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा। आप टेंथ लेवल भरो, इंटर लेवल भरो या फिर ग्रेजुएशन लेवल भरो, आप तीनों में से कोई भी लेवल के लिए भरोगे तो आपका सीबीटी आपका होगा पहला। समझ में आ गया? इसके बाद आपका रेलेवेंट टेस्ट, लेकिन सब में नहीं, बहुत सारा ऐसा पोस्ट है जिसमें किसी भी प्रकार का कोई टेस्ट होगा ही नहीं, सिर्फ एग्जाम पास करो, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करो, हो गया नौकरी। लेकिन बहुत सारा ऐसा पोस्ट है जिसपे आपको 3-4 स्टेप से गुजरना पड़ेगा तब आपका सिलेक्शन होगा। सब पोस्ट में टेस्ट नहीं मांगा गया है, सब पोस्ट में स्किल टेस्ट का जरूरत नहीं है, कुछ कुछ पदों में स्किल टेस्ट का जरूरत है। जैसे एमटीएस, इसमें कुछ नहीं होगा, सिर्फ आपका एग्जाम होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फाइनल ज्वाइनिंग। समझ में आ गया? रिलेवेंट टेस्ट मतलब यदि मान लेते हैं आप डीओ यानी डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए भरते हो तब तो आपको कंप्यूटर में स्किल टेस्ट देना पड़ेगा।
यदि आप आईटीआई डिग्री से कुछ भरते हो तो आपको ट्रेड टेस्ट देना पड़ेगा कि हाँ हम इस ट्रेड से आईटीआई किए हैं, तो आपका ट्रेड टेस्ट होगा। यदि आप ड्राइवर में भरते हो तो आपको ड्राइविंग टेस्ट देना पड़ेगा। यदि आप टाइपिस्ट में भरते हो तो आपको टाइपिंग का टेस्ट देना होगा। यदि आप स्टेनोग्राफर के लिए भरते हो तो फिर आपको स्टेनो का टेस्ट देना पड़ेगा। तो ये होगा। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और कुछ पदों में आपका मेडिकल भी हो सकता है, ठीक है, जो कुछ कुछ पदों में आपका मेडिकल टेस्ट भी लिया जा सकता है। समझ में आ गया। इसके बाद बात करें पोस्ट कोड का डिटेल्ड, तो पोस्ट कोड का डिटेल्ड कैसे किस पोस्ट को चुनेंगे, जैसे पोस्ट कोड एन आर दस हजार तीन सौ चौवालीस इस तरह पोस्ट कोड है, ई आर तीन हजार चार सौ अड़सठ इस तरह पोस्ट कोड है। तो आप कैसे चुनोगे इसको, इसको लेकर के बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है। तो इसके बारे में हम एक स्पेशल वीडियो बना दिए हैं, तो आप इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा, लेकिन इस वीडियो को देखना बहुत जरूरी। इस वीडियो को देख लो, इसके बाद आप उस वीडियो को जरूर देखना। नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है पोस्ट कोड के बारे में, समझ में आ गया। तो ये था पोस्ट कोड का, आपको वीडियो अलग से हम बना दिए हैं, देख लीजिएगा। इसके बाद बात करें exam pattern, तो इसका एग्जाम का पैटर्न क्या है, देखिए सिंपल भाषा में आपको हम समझाते हैं, ध्यान से सुनो। ऑनलाइन एग्जाम होगा आपका, एग्जाम इस पे ओएमआर शीट में गोल गोल करने वाला नहीं होगा, पेन पेपर से एग्जाम इस पे नहीं होगा, इस पे एग्जाम आपको कंप्यूटर पे बैठ करके ऑनलाइन देना पड़ेगा, ठीक है। तो आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा CBT, computer based test, is that clear. इसके बाद क्वेश्चन कैसा आएगा, तो एमसीक्यूज यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा। चार ठो में एक ठो टिक करना होगा, सेव एंड नेक्स्ट करना पड़ेगा, समझ में आ गया, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा। इसके बाद कितना क्वेश्चन आएगा, तो 100 क्वेश्चन आएगा, प्रत्येक क्वेश्चन दो दो नंबर का होगा, टोटल 200 मार्क्स का आपका एग्जाम होगा, ठीक है, ठीक है, टोटल 200 नंबर का आपका परीक्षा होगा। इसके बाद 0.50 की नेगेटिव मार्किंग होगी, यानी चार ठो गलत करोगे तो एक नंबर आपका काट दिया जाएगा। समझ में आ रहा है? एक क्वेश्चन में कितना नंबर मिला, दो नंबर, लेकिन एक क्वेश्चन को गलत कीजिएगा तो 0.50 मतलब एक चौथाई आपका नेगेटिव मार्किंग इस पे है, ठीक है। इसके बाद टाइम की बात करें, टाइम आपको कितना दिया जाएगा, तो एक घंटा यानी पूरे 60 मिनट आपको टाइम मिलेगा। समझ में आ गया। जैसे कंप्यूटर पे बैठोगे आप एग्जाम देने के लिए, तो इधर दाहिने साइड में एक देखोगे कि, तो दाहिने साइड में यहां पर देखोगे कि यहां पर टाइमर एकदम चलता रहेगा, घटता रहेगा, धीरे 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 आपका टाइम घटता चला जाएगा। तो इस पे एक घंटा टाइम मिलेगा, 100 क्वेश्चन आएगा और प्रत्येक क्वेश्चन दो दो नंबर का पूछेगा, और एक घंटा को दूसरी भाषा में कहो तो पूरा का पूरा 60 मिनट आपको मिलेगा। समझ में आ गया। इसके बाद क्वेश्चन का लेवल कैसा होगा भाई, तो देखिए क्वेश्चन का लेवल यदि आप टेंथ लेवल से भरते हो तो मैट्रिकुलेशन लेवल यानी टेंथ लेवल तक का क्वेश्चन पूछेगा। ट्वेल्थ लेवल का भरते हो तो आपका टेंथ और ट्वेल्थ लेवल दोनों से भी क्वेश्चन पूछ सकता है, और ग्रेजुएशन लेवल से यदि भरते हो तो आपका तीनों लेवल से क्वेश्चन इस पे आ जाएगा।
समझ में आ रहा है? थोड़ा थोड़ा मतलब सिलेबस में चेंजिंग है, ज्यादा कुछ अंतर नहीं है। और इसका सिलेबस का वीडियो कितने लोग चाहते हैं कि डिटेल्ड में बताइए कि जीके में क्या पढ़ें, इंग्लिश में क्या पढ़ें, मैथ में क्या पढ़ें, रीजनिंग में क्या पढ़ें, जीके का कैठो क्वेश्चन आएगा, तो इसके बारे में हम अलग से वीडियो बना देंगे। सिर्फ आप लोग कमेंट करना कि आप यह वीडियो कहां से देख रहे हो और लिख देना कि सर हाँ सिलेबस के बारे में वीडियो बना दीजिए, हम बना करके आप लोगों को दे देंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।